दोस्तों नमस्कार, welcome to GS FIGHTERS। दोस्तों टारगेट सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज प्रैक्टिस सेट नंबर 39 को डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग GK और जीएस के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं टारगेट सीरीज के अंतर्गत, और ये क्वेश्चंस हमने तैयार किए हैं Delhi police exam, Uttar Pradesh police exam को ध्यान में रखते हुए। वीडियो के स्टार्टिंग में 3 से 4 प्रश्न आपको करंट अफेयर से भी देखने को मिल जाएंगे। ओके, और अभी तक आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं कि, अ, Delhi Police exam का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और जितना जल्दी हो सके आप अपना फॉर्म फिल कर दीजिए और उसके बाद आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन में लग जाइए। जल्दी ही प्रोसेस होगा सारा कुछ, एग्जाम भी जल्दी कंडक्ट करा लिया जाएगा, तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। चलिए, और अभी तक आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपका अपना चैनल है GS FIGHTERS, उसको सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर सकते हो आप लोग। देखिए, हमेशा की तरह कहूँगा आपसे कि क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि वीडियो पे ही क्वेश्चन को पॉज कीजिए और उसके बाद जो है पहले खुद, खुद से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और उसके बाद हमारा, अ, एक्सप्लेनेशन सुन लीजिए। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन पढ़िए आप। हाल ही में चर्चा में रहा उल्ची फ्रीडम शील्ड युद्ध अभ्यास निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य संपन्न हुआ? देखिए, इसको फील्ड, अ, फ्रीडम शील्ड भी बोलते हैं, फ्रीडम शील्ड एक्सरसाइज बोलते हैं, बट इसका पूरा नाम उल्ची फ्रीडम शील्ड है, ठीक है। और ये संपन्न हुआ है यूएसए और साउथ कोरिया के मध्य, ठीक है। तो उल्ची फ्रीडम शील्ड एक्सरसाइज यूएसए और साउथ कोरिया यानी दक्षिण कोरिया के मध्य संपन्न हुआ है। परमाणु सशस्त्र के बढ़ते खतरों को का मुकाबला करने के लिए दक्षिण कोरिया और अमेरिका ने 21 से 31 अगस्त तक उल्ची फ्रीडम शील्ड एक्सरसाइज संपन्न की है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हैं, आप या तो इनको नोट डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर आप सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिए। PDF के लिए आपको, अ, टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इजीली मिल जाएगा, ठीक है। आप वहां से हर टेस्ट पेपर की PDF डाउनलोड कर सकते हो और अच्छे से फिर प्रैक्टिस कर सकते हो। ओके, चलिए देखिए आप इनको पढ़ लीजिए। जैसे युद्ध अभ्यास है इंडिया यूएसए के मध्य होता है, एक्वेरियन है India Maldives, AUSINDEX India Australia, Maitri Shakti India Sri Lanka, Malabar exercise India US Japan, साथ में अब इंक्लूड हो गया है ऑस्ट्रेलिया मालाबार एक्सरसाइज में, ठीक है। और सुंदरबन मैत्री यानी मैत्री एक्सरसाइज इंडिया बांग्लादेश, इस तरीके से आप इनको पढ़ लीजिए। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित ओरॉन विमान का वो लॉन्च किया है? ओरॉन विमान को लॉन्च किया है हाल ही में अमेरिका ने, इसराइल ने, चीन ने या फिर भारत ने। देखिए ऐसे काम में ज़्यादा माहिर है इसराइल, ठीक है। तो ये काम किया है इसराइल ने। इसराइल ने हाल ही में ओरॉन विमान को लॉन्च किया है, अपनी वायुसेना में इसको शामिल किया है। आधुनिक तकनीकी तकनीकी से लैस है ये, स्पाई प्लेन है, यानी एक जासूसी करने वाला प्लेन है ये, ठीक है। ध्यान रखना, अ, इसराइल ने ये किया है। और इसराइल की लोकेशन आप देख लीजिए। देखिए ये है अपना प्यारा भारत, यहाँ पर अरेबियन सी है यानी अरब सागर है, और इधर जाएंगे ये है अरेबियन पेनिनसुला, ठीक है। और ये रेड सी हो गया। आप ये देख रहे हो, ये है जो ऐसे इस तरीके से बना हुआ है, इसको सिनाई प्रायद्वीप बोलते हैं, सिनाई पेनिनसुला है ये। और इसके जस्ट जो है नॉर्थ ईस्ट में है इसराइल, ठीक है। ये स्टार बना हुआ है यहाँ पर, यही है इसराइल, ठीक। चलिए, ये भूमध्य सागर हो गया, ये यूरोपियन कंट्रीज हो जाएंगी इधर, ये अपना एशिया हो जाएगा इधर, और ये अफ्रीका। ओके, चलिए तीसरा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने अपने प्रदेश की महिलाओं के लिए सभी सरकारी नौकरियों में 35% आरक्षण देने की घोषणा की? एक्चुअली यहाँ पर महिलाओं को 30% आरक्षण था, पहले 30% था, अब इसमें 5% और ऐड कर दिया, यानी 35% हो गया टोटल वहाँ की महिलाओं के लिए। तो ये काम किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने, शिवराज सिंह चौहान की सरकार है मध्य प्रदेश में, ठीक है, उन्होंने ये काम किया है। और उन्होंने कई सारी स्कीम्स चला रखी हैं, जैसे लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली बहना योजना और कन्या विवाह योजना। ये महिलाओं के लिए स्पेशल है और महिलाओं के और ज़्यादा जो है प्रोत्साहित करने के लिए, उनको और ज़्यादा सपोर्ट देने के लिए अब 30% से बढ़ाकर 35% जो रिजर्वेशन है सरकारी नौकरियों में उसको कर दिया है इन्होंने, मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। ओके, चलिए चौथा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने भदरवाह राजमा और रामवन सुलई शहद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? किस राज्य के भदरवाह राजमा और रामवन सुलई शहद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये हैं जम्मू कश्मीर से। भदरवाह राजमा और रामवन सुलई शहद दोनों ही जम्मू कश्मीर से हैं और इनको हाल ही में जीआई टैग मिला है। जीआई टैग का मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी कि कोई ऐसा उत्पाद है, कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो जियोग्राफिकल यानी किसी एक भौगोलिक क्षेत्र तक ही सीमित है वो और, और वो वहीं पर बनाया जाता है, उसके जैसी क्वालिटी कहीं और वर्ल्ड में आपको नहीं मिल सकती। तो ऐसी कंडीशन में उस क्षेत्र को, उस क्षेत्र में जो उत्पादित होता है, उत्पादन है या प्रोडक्ट है जो भी है, उसको इंडिकेट किया जाता है, ठीक है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन, इस चीज़ को याद रखना। ओके, देखिए भौगोलिक संकेतक जो है पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम 1999 पारित किया गया था 1999 में, और उसी के आधार पर वर्ष 2003 में इसे लागू किया गया और सबसे पहले 2004 में दार्जिलिंग की चाय को ये जीआई टैग मिला था, 2004 में दार्जिलिंग की चाय को। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूरजताल झील कहाँ है? सूरजताल झील देखिए मोस्टली जितने भी जो ताल लगे हुए होते हैं झीलों के पीछे वो आपको उत्तराखंड में मिलेंगी, but it is the not right the answer of this question. The right answer of this question is Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में आपको मिलेगी सूरजताल झील, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर प्रमुख झीलें हैं इंडिया की बहुत सारी, उनको आप याद रखेंगे। सूरजताल झील जो है हिमाचल प्रदेश में है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा था कि आप इसकी PDF जरूर डाउनलोड कीजिए, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ही ज्वाइन करना है, उसके लिए आपको कुछ पे करने की आवश्यकता नहीं है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और इस तरीके से आप PDF को एकदम सेव करके रख सकते हो। जैसे पेंगोंग सो लेक है, सो मोरीरी है, सोकार लेक है, महाराणा प्रताप सागर लेक है, रेणुका झील है, चंद्रताल झील है, है ना। इस तरीके से हरी के झील है और कंजली झील है, डल झील है, वुलर झील, पेरीनाग, इस तरीके से आप सारी झीलें पढ़ सकते हो, इनको रिवाइज कर सकते हो। लोकेशंस कहाँ है, किस स्टेट में है, ये भी इस मैप के थ्रू आप इजीली देख सकते हो। जैसे यहाँ देखिए चिल्का झील जो है भारत की सबसे बड़ी लेगून झील है, भारत की सबसे खारे पानी की झील है सांभर झील, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है वुलर झील, ठीक है। भारत की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है चोलामू झील जो कि सिक्किम में है। इस तरीके से याद रख सकते हो। जैसे अष्टामुड़ी झील केरल की है और पूरे भारत की सबसे लंबी झील है, ठीक। चलिए आप इसको ज़रूर पढ़िए, यहाँ से प्रश्न जरूर बनेगा, चाहे आप Delhi Police के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर उत्तर प्रदेश पुलिस एग्जाम की। ओके, चलिए छठवां प्रश्न है, मांच या इसको मंच भी बोलते हैं, किस राज्य का एक लोक नृत्य है? आपके ऑप्शंस हैं हरियाणा, केरला, असम या फिर मध्य प्रदेश। देखिए मंच जो है ये मध्य प्रदेश का एक लोक नृत्य है, ठीक है। देखिए और भी बहुत सारे लोक नृत्य हमने यहाँ पर दे रखे हैं, उनकी एक लिस्ट है, आप इनको ज़रूर देखिए। मैं फिर कहूँगा आपसे कि इसकी PDF ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए आप। जैसे पश्चिम बंगाल के लोक नृत्य लाठी है, गंभीरा है, ढाला है, जतरा, बाउल, छाऊ, संथाली डांस। इस तरह से पंजाब में आपको बहुत ही फेमस मिलेगा आपको भांगड़ा और गिद्दा, ठीक है, धमाल भी मिल जाएगा और दंकारा भी मिल जाएगा। राजस्थान में घूमर है, रण गणगौर है। इस तरीके से आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, आप इनको पढ़ लीजिए एक बार। सातवां प्रश्न है, टेस्ला डैश क्षेत्र की इकाई है। टेस्ला किस चीज़ की इकाई है, कौन से क्षेत्र की? चुंबकीय क्षेत्र की, प्रवाह क्षेत्र की या प्रेरणा क्षेत्र की या फिर संवेग क्षेत्र की। देखिए टेस्ला जो है वो एक चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है, ठीक। टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की एक इकाई है और एक टेस्ला जो होता है टेन पॉइंट या पॉइंट लगा लीजिए टेन पॉइंट फोर गॉस के बराबर होता है और चुंबकीय क्षेत्र इकाई है टेस्ला। यह एसआई मानक में अभिव्यक्त है और 1960 में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था निकोलो निकोल टेस्ला ने इस इकाई को प्रतिपादित किया था। ओके, चलिए देखिए यूनिट्स वगैरह को आप याद रखेंगे, यहाँ से भी एक प्रश्न बनने के ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस रहेंगे, यहाँ से एक प्रश्न जरूर बनेगा यूनिट से। ओके, आठवां प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक निकाय नहीं है? पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि संवैधानिक निकाय होता क्या है। देखिए संविधान में किसी आर्टिकल में, किसी भाग में या किसी अनुसूची में, यानी संविधान में कहीं ना कहीं जिस निकाय का, जिस बॉडी का उल्लेख किया गया हो वो संवैधानिक निकाय होता है, यानी संवैधानिक बॉडी होती है, और जिसका उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है वो संवैधानिक निकाय नहीं होता है। अब देखिए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होता है, आपको पता होगा कैग का उल्लेख कहाँ किया गया है, आर्टिकल नंबर 148 में, यानी 148 से लेकर 151 आर्टिकल में कैग का उल्लेख किया गया है। तो इसका मतलब ये एक संवैधानिक निकाय है। राष्ट्रीय आयुक्त भाषाई अल्पसंख्यक, देखिए अभी फिलहाल मुझे उसका जो है आर्टिकल याद नहीं है, आपको अगर याद है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग आर्टिकल नंबर 338 में इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। लेकिन राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का जो उल्लेख है वो किसी भी आर्टिकल में नहीं किया गया। ये एक विधिक संस्था है, यानी कानून के द्वारा इसको बनाया गया है। कब बनाया था? देखिए भारत का राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग एक स्वायत्त और विधिक संस्था है और इसकी स्थापना होती है वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में, 12 अक्टूबर वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में। इसकी स्थापना मानव अधिकार संरक्षण उन्नीस सौ तिरानवे के जो अधिनियम था उसके तहत की गई थी। इसका काम यह है कि देश में मानव अधिकारों का ये प्रहरी होता है और यह संविधान के द्वारा अभिनिश्चित और, और अंतर्राष्ट्रीय संधियों में निर्मित व्यक्तिगत अधिकारों का संरक्षक होता है। ठीक है, तो इस प्रकार ये एक विधिक संस्था है, यानी कानून के द्वारा इसको बनाया गया है। नौवां प्रश्न है, सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो पाया जाता है। सेरेब्रल पाल्सी जो है, क्या ये वृद्धों में पाया जाता है या ड्रग नशेड़ी जो नशीला पदार्थ है उसका सेवन करने वाले लोगों में पाया जाता है, या छोटे बच्चों में, या फिर केवल महिलाओं में? देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, छोटे बच्चों में सेरेब्रल पाल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है और ये छोटे बच्चों में पाया जाता है। खासकर वो बच्चे जो जन्म से लेकर तीन वर्ष तक, जन्म से लेकर तीन वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं, एक्चुअली ऐसा, ऐसा होता है कि चार या पाँच साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें जो माइंड होता है वो पूरी तरीके से विकसित हो चुका होता है, लगभग नब्बे परसेंट माइंड विकसित हो चुका होता है। लेकिन विकसित हो रहे इसी माइंड के क्रम में अगर उनको किसी तरह की क्षति पहुंच जाती है, माइंड में किसी प्रकार की चोट लग जाती है, तो ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि सेरेब्रल पाल्सी जो रोग है वो विकार उनके दिमाग में हो जाए। ठीक है, इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हो। चलिए दसवां प्रश्न है, नेत्रदान के प्रदाता की आंख के निम्नलिखित में से कौन सा एक भाग का उपयोग किया जाता है? ठीक है, भाग का, इसको अलग कर लेना है यहाँ से। देखिए आइरिस, यानी आपको बताना है कि जब नेत्रदान किया जाता है तो आंख का कौन सा हिस्सा है जो दान किया जाता है? क्या आइरिस दान किया जाता है, लेंस, कॉर्निया या रेटिना? देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, जो कॉर्निया होता है आंख का वही दान देने योग्य भाग होता है। अब आप फिगर में देखिए, आपने देखिए ये है कॉर्निया, इस तरीके से आप देख रहे हो ये बाहर का जो क्षेत्र है यही है कॉर्निया और इसी को दान किया जाता है। ठीक, और ये रहा आपका रेटिना। ठीक, और आप देखेंगे ये आइरिस है इस तरीके से, ये लेंस हो गया इधर, इधर ये वाला। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिए। देखिए कॉर्निया के सूखने और सख्त हो जाने की वजह से ही अंधापन होता है। कॉर्निया एक साफ परत है जिससे प्रकाश की किरणें पार होती हैं। यह एक बाह्य परत है जिसको एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रत्यारोपित किया जा सकता है। कुल मिलाकर यह है, ऑपरेशन के दौरान अगर किसी व्यक्ति ने दान की है आंखें और किसी व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति को आंखें वो लगनी है, तो कॉर्निया वाला जो पोर्शन है वही उसको लगाया जाएगा। ठीक है, चलिए भारत में जैव विविधता के ताप स्थल हैं। ताप स्थल या कह दो या तप्त स्थल कह दो या कह दो हॉट स्पॉट क्षेत्र। ठीक, पश्चिमी हिमालय व पूर्वी घाट, पश्चिमी हिमालय व सुंदरबन, पूर्वी हिमालय व पश्चिमी घाट या पूर्वी हिमालय व शांत घाटी। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। जो हमारा पूर्वी हिमालय है वो पश्चिमी हिमालय से ज़्यादा जो है जैव विविधता से भरा पड़ा है। ठीक है, क्योंकि वहाँ बारिश ज़्यादा होती है, और पश्चिमी घाट जो क्षेत्र है वो वाला। ठीक, देखेंगे आप मैप में, देखिए हमने इंडिया का मैप लिया है, यहाँ पर ये इस तरीके से हिमालय है, ठीक है, और ये पश्चिमी घाट है। तो सबसे ज़्यादा जो जैव विविधता के तप्त स्थल है यानी हॉट स्पॉट है वो एक तो पश्चिमी घाट हो गया और एक हो गया पूर्वी हिमालय। पूर्वी हिमालय में हमारा पूरा का पूरा जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है वो सभी आ जाएंगे। ठीक है, कंजर्वेशन इंटरनेशनल के द्वारा जैव विविधता से संबंधित हॉट स्पॉट की अद्यतन सूची जारी की गई है, जिसमें विश्व के 35 स्थल सूचीबद्ध हैं और इस सूची में भारत के पश्चिमी घाट, श्रीलंका तथा पूर्वी हिमालय क्षेत्र हैं। यानी पश्चिमी घाट जो है और श्रीलंका का कुछ पोर्शन यहाँ पर ये शामिल है, ठीक है। और पूर्वी घाट यानी ये वाले क्षेत्र जो है पूर्वी क्षेत्र ये शामिल है, ठीक है। चलिए बारहवां प्रश्न है, भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी, आपके जो ऑप्शंस है ना उन्हीं में से बताना है। क्या गांधी जी जो थे कांग्रेस कार्यकारिणी के सदस्य थे या कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, या कांग्रेस के अध्यक्ष थे या फिर कांग्रेस के महासचिव? देखिए कांग्रेस के अध्यक्ष थे जेबी कृपलानी। जब भारत आज़ाद हुआ था तो कांग्रेस के अध्यक्ष वर्ष 1947 में थे जेबी कृपलानी, ठीक है। लेकिन गांधी जी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि गांधी जी ने कहा था कि कांग्रेस की जो स्थापना हुई है भारत को स्वाधीनता दिलाने के उद्देश्य से ही है, और ये उद्देश्य अब हो गया पूरा, यानी भारत को स्वाधीनता मिल चुकी है तो अब कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए। लेकिन ऐसा हुआ नहीं और गांधी जी ने जो है कांग्रेस की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया, यानी वो कांग्रेस के सदस्य नहीं थे वर्ष 1947 में जब भारत स्वाधीन बना। ओके, तेरहवां प्रश्न है घरी, यानी घरी का मतलब है गृह, गृह मतलब घर। गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन सा था? यानी हाउस टैक्स लगाने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था? आपके ऑप्शन हैं बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, Alauddin Khilji Delhi सल्तनत का पहला ऐसा सुल्तान था जिसने हाउस टैक्स लगाया था। अलाउद्दीन खिलजी अपने चाचा जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर गद्दी पर बैठा था। आपको पता होगा जो है अलाउद्दीन खिलजी था, जलालुद्दीन खिलजी तो दिल्ली में बैठा था और अलाउद्दीन खिलजी दक्षिण में लूटपाट कर रहा था। और जलालुद्दीन खिलजी ने जब अपने भतीजे से कहा कि आपने जो लूटमार की है दक्षिण में तो उसका हिस्सा राज्य को देना चाहिए, केंद्र को पहुंचाइए, लेकिन कड़ा मानिकपुर जो इलाहाबाद में है वहां पर इन दोनों की मुलाकात होती है, यानी चाचा और भतीजे की मुलाकात होती है। जलालुद्दीन खिलजी चाचा था और अलाउद्दीन खिलजी उसका भतीजा था। तो धोखे से अलाउद्दीन खिलजी ने अपने चाचा की हत्या कर दी, ठीक, जलालुद्दीन खिलजी की हत्या कर दी और गद्दी पर बैठ गया। आगे चलकर इसने प्रशासनिक बहुत सारे सुधार किए, बहुत सारे जो रूल्स थे वो लेकर आया और उन्हीं कड़ी में था एक गृह कर, यानी घर पर टैक्स लगाने वाला जो है दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था अलाउद्दीन खिलजी। चराई कर दुधारू पशुओं पर लगाया था इसने भी, ओके, ये भी याद रखिए। चलिए चौदहवां प्रश्न है, I R twenty किस चीज़ की अधिक पैदावार देने वाली किस्म है? I R twenty, देखिए ये है चावल की किस्म है। I R twenty जो है बहुत ही ज़्यादा पैदावार करने वाली एक किस्म है चावल की, और ये एक रोग रोधी है, किस्म है, यानी कि ये आपका जो इम्यूनिटी है उसको बूस्ट करने में काम करती है। और यह गैर बासमती चावल है, पोषण तत्वों से भरपूर होता है तथा कार्बोहाइड्रेट का एक मुख्य स्रोत है। यह चावल इडली और डोसा बनाने में बहुत ज़्यादा काम यूज होता है ये, ठीक है। और एक चीज़ याद रखना, सुनहरा चावल यानी गोल्डन राइस आपको पता होना चाहिए कि विटामिन ए से भरपूर होता है और आपको पता होगा विटामिन ए आंखों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पंद्रहवां प्रश्न और हमारे इस प्रैक्टिस सेट का अंतिम प्रश्न, माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस राज्य में स्थित है? माजुली द्वीप स्थित है कहाँ पर? असम में। देखिए यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हुई है, आप इसको असम कीजिए, असम कर लीजिए, ठीक है, एक ही बात है। चलिए अब आप मैप में समझ लेते हैं कहाँ पर है माजुली द्वीप। देखिए इस तरीके से ये है गंगा और यहाँ से इस तरीके से एंटर करती है ब्रह्मपुत्र रिवर, ठीक, और ये रहा आपका हमारा असम स्टेट, ठीक है। इस तरीके से आप ये रेड वाला क्षेत्र देख रहे हैं ना, यही है माजुली द्वीप। माजुली द्वीप इतना बड़ा है कि इसको एक अलग डिस्ट्रिक्ट घोषित कर रखा है असम गवर्नमेंट ने। माजुली द्वीप असम में ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में स्थित है और यह 775 वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है और विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। यह द्वीप को वर्ष 2016 में Guinness book of world record में शामिल किया गया था। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, असम की कैपिटल है दिसपुर, असम के सीएम का नाम बताइए, असम के गवर्नर का नाम बताइए, ठीक है। और एक चीज़ और बताइए आप, अगर आप बता सकते हैं तो असम से कौन-कौन से ऐसे राज्य से सीमा बनाते हैं असम राज्य से, ठीक है। भारत के ऐसे कितने राज्य हैं जो असम स्टेट से सीमा बनाते हैं? थोड़ा डीप क्वेश्चन है, बट आप नहीं पढ़ा है तो आप उसको एक बार मैप में देख लीजिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से जो है जियोग्राफिकल क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन सी स्टेट की सीमा किस स्टेट से या किस राष्ट्र से लगती है, या तो वो म्यांमार से पूछ लेगा, भूटान से पूछ लेगा, बांग्लादेश से पूछ लेगा, कुछ भी पूछ सकता है। तो मैप की स्टडी आपको जरूरी है, नॉर्थ, खासकर नॉर्थ ईस्ट के जो हमारे राज्य हैं उनके बारे में, ठीक है। तो चलिए ये था हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 39 और अभी तक आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपका अपना चैनल है। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर, लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद नहीं आया है डिसलाइक भी कर सकते हो, बट डिसलाइक करने से पहले आपको बताना होगा आखिर वीडियो में कमी कहाँ है, ओके, ताकि आने वाली वीडियोस में हम उस कमी को सुधार सकें। और PDF के लिए आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना चाहिए, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, ओके। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू वेरी मच.